नमस्कार भारत एक नाइन देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ कावेंद्र चौहान क्या आप भी सोच रहे हैं कि उत्तरप्रदेश की राजनीतिक हवा में जब तपिश बढ़ी हुई है बीते दिन कॉंग्रेस से बीजेपी में आये ब्रामबनेता जितिल प्रसाद में सियासी सागर में हलचल को और बढ़ा दिया है और अखलेश यादव में भी आखिरकार केंद्र सरकार की वैक्सीन लगवा ली है तो मायावती का राजनीतिक सीन क्या है कभी उत्तर प्रदेश के टी स्टॉल से लेकर गामीट छेतरों की वाल तक मायावती का जिक्र रहता था जैसा ठंडा मतलब कोका कोला होता है गाउदिहात में गोद्रेज मतलब अलमारी होता है वैसे ही बहनजी मतलब मायावती होता था लेकिन 2007 में पीम का सपना देख रही मायावती आज एम पीम कहीं भी नजर नहीं आ रही है वो मुखर होकर बोलना छोड़ चुकी है सलाह देने लगी है बीजेपी और सपा पर भी सॉफ्ट साइड रखती है जो एक चीज नहीं बदली है वो है उनका डिस्सिप्रिनरी आक् दिया है दोनों विधाय गराम अचल राजबर और लाल जी वर्मा को तब निकाला गया जिस वक्त है दोनों अपने जिले में जिला पंचायत अध्यक्षपद पर बस्पाउब मीदवार के जीत के लिए रणनीती बना रहे थे लेकिन लखनव में मायावती ने इन दोनों की कम सुर्खियों में कम लेकिन निताओं को गेट आउट करने के लिए जादा फोकस में आती हैं ऐसे में ऐसा लगता है कि बस्पा में आखिर में कोई नहीं बचे का सिर्फ मायावती रह जाएंगी इसी मुद्दे पर होगा आज का भारत एट नाइन तो चलिए प्रोग्राम तो मायावती के कदम से सब हैरान है इस पर हमारे भी कुछ सवाल है सवाल है कि नेताओं की सफाई से पार्टी की सफाई होगी या पार्टी का सफाया विधायक बचे 19 से 7 ऐसे कौन रहेगा इनके साथ बस्पा में कब खत्म होगा निश्कासन का तिवहार हार पर जब हार च जाएंगी उत्तर परदेश में इस वक्त चुनावी मोड एक्टिव है लेकिन चुनावी मुद्दे की थाली में बरस्टाचार कानून विवस्था गायब है जो की हर बार मैन्यू में होती थी इस बार इसकी जगह कोरोना महामारी में सरकार की लापरवाही ने ले ली है सला दिये राजनीती के पन्नों से गायब होती चली जा रही है एक वक्त ऐसा था जब लोग कहते थे कि मायवती का राजनीती में जो रंग है जो धमक है उसे कभी भी कोई कम नहीं कर पाएगा लेकिन इस रंग में अब समस्या आ गई है और ये कहां पर आई है उस पर बात करते तो एक समय था जब बहुजन समाज पार्टी यानि की बस्पा की राष्ट्री अध्यक्ष मायवती का कद इतना बड़ा था कि वह अकेले दम पर केंद्र की मनमोहन सरकार के लिए संजीवनी बन गई थी बस्पा सुप्रीमों की राजनीती का ये असर था कि देश के सबसे बड़े राजनीतिक सूबे की कमान उन्हें चार बार सौपी गई साल 1995 से लेकर 2012 तकी राजनीती में मायवती ने चार बार उत्तप्रदेश की सत्ता की कमान समा दिया उत्तप्रदेश में साल 2007 के विधान सबा चुनाओं में मायवती ने करिश्मा कर दिया उन्होंने 206 सीटे जीत कर पूर्ड वहुमत की सरकार बनाई थी और लोगसबा में उस वक्त 19 सीटे हुआ कर दी थी बस्पा की साल 2009 में जब कांग्रेस सरकार डगमागाने लगी तब उनका सहरा बनी थी मायवती 2009 के लोगसबा चुनाओं में बस्पा ने 20 सीटों पर जीत दर्ज की थी पहले से एक जादा लेकिन ये मायवती के लिए अच्छी खबर नहीं बलकि जटका था क्योंकि मायवती को पूरी उम्मीद थी कि उनकी पार्टी बस्पा इस चुनाओं में 30 से अधिक सीटों पर जीत दर्ज करेगी ताकि केंद्र की सरकार में बस्पा का दबदबा कायम रहे या मजबूत रहे दावा किया जाता है कि मायवती ने 2009 के इनी चुनाओं से प्रधानमंत्री बनने का सपना देखा था जो की बाद में तूट गया क्योंकि उस लोगसवा चुनाओं में बस्पा से अधिक सीट समाजवादी पार्टी ने जीत ली थी सपना बड़ा था मायवती के मन में अभी भी बना हुआ था लेकिन 2012 के यूपी विधानसवा चुनाओं ने सारे सपनों पर ठंडा पानी डाल दिया 2012 के इन चुनाओं में 80 सीटों पर जीत दर्ज की थी गौर करने वाली बात यह है कि इससे पहले बस्पा के पास 206 सीटे थी 206 से 80 बड़ा डाउन फॉल हुआ जिसका फाइदा समाजवादी पार्टी को हुआ सपा इस चुनाओं में पूर्ड भहुमत हासिल करके सत्ता पर काविज हो गई थी बस्पा का संगठन मजबूत है पूरे उत्तर प्रदेश में मगर बस्पा ताकतवर होने के बजाए दिन वा दिन कमजोर होती गई है साल 2014 के लोकसवा चुनाओं में मायावती भी पीम का चेहरा बन कर उबरी थी चर्चा थी कि अगला पीम UPA और NDA से अलग हो सकता है और मायावती का यहाँ दबी आवाज में जिक्र भी होता था मायावती के नामों पर भी खूब चर्चा हुआ करती थी बस्पा का खाता तक नहीं खूल पाया मायावती की पार्टी का यह अंजाम होगा ऐसा तो कभी मुलायम सिंह आदव ने भी सपने में नहीं सोचा होगा नरेंद्र मोधी की आंधी में उड़ जाने वाली बस्पा का हाल उत्तर प्रदेश के विधानसवा चुनाओ में भी खस्ता हाल हो जाएगा इसकी भी किसी को कोई उम्मीद नहीं थी साल 2007 से 2012 तक बहुमत से सरकार चलाने वाली पार्टी महस 10 साल के बाद 2017 में तीसरे पाइदान पर पहुँच गई है बस्पा 10 सालों में ही 206 सीटों से 19 सीटों तक लुड़क कर आ गई है हाला कि साल 2019 के लोगसभा चुनाओं में अपने सबसे मजबूत दुश्मन सपा के साथ हाथ मिलाने के बाद वह लोगसभा में 10 सीटों का अकड़ा चूने में सफल जरूर हो गई है जब पार्टी धीरे धीरे बिखरने लगे तो पार्टी मुखिया का काम होता है सबको समझना, समझाना, समहलना पार्टी के कारिकरताओं को एक जुटकर नाराज नेताओं और कारिकरताओं को मनाने की कोशिश करना लेकिन बस्पा पर यह है फॉर्मूला फिट नहीं बैठता बस्पा की अब तो आदत में शुमार हो गया है कि वह चुनाओ से पहले बड़े नेताओं को ऐसे पार्टी से बाहर निकाल देती है जैसे दूद से मक्ही बस्पा किसी भी नेता को निकालने की बस एक ही वज़ा बताती है कि वह नेता पार्टी लाइन से हटकर कारे कर रहा था और डिस्रिप्रिनरी एक्शन लिया गया और बताया जाता है कि वो डिस्रिप्लिन की धज्जियां उड़ा रहा था पार्टी लाइन से अलग हटके काम कर रहा था, ऐसा लगता है, इस पार्टी में डिसिप्लिन फर्स्ट प्रारिटी है, देखने सुनने में तो ऐसा ही लगता है, लेकिन बस्पा और मायावती पर जो आरूप लगते हैं, उनको सुनकर तो ऐसा नहीं लगता, खेर, 19 से 7 विद तमाम नेता आज बस्पा से अलग हो चुके हैं, बस्पा की स्थापना जब हुई तो तमाम बड़े नेता बस्पा में हुआ करते थे, जिसमें नाम लटाता हूँ आपको, सोने लाल पटेल, नसीमुद्दीन सिर्दिकी, जंग बहादूर पटेल, दीनानात भासकर, मसूर, एहमद, दद्दू परसाद, आरके चौधरी और राज बहादूर जैसे नेता शामिल थे, बड़े नेता थी है, इसके बाद स्वामी परसाद मौरे, ब्रजेश, पाठक, इंदरजीत, सरोच, जुगल कुशोर जैसे नेता, बस्पा में शामिल हुए, जिनमें से जो अलविदा कह चुके हैं, ऐसा नहीं है कि बस्पा को अलविदा कहने वाले नेताओं का करियर खत्म हो गया, या फिर उन्होंने राजनीती से सन्यास दे लिया, बलकि ऐसे तमाम नेताओं की लंबी लिस्ट है, जो दूसरी पार्टी में खासी इज्जत रखने लगे हैं बस्पा में सिवाए मायावती और सतीष चंद्र मिश्रा के अब कोई भी बड़ा चेहरा तलाश्टे के लिए खूब दिमाग खपाना पड़ता है, लाल्टेन लेकर ढूनना पड़ता है, लगबत सारे ही बड़े नेताओं की छुट्टी कर दी गई है, लेकिन सोचने पर म मायावती का हिडन एजंडा क्या है? उनकी अगले साल होने वाले यूपी चुनावों को लेकर रड़नीती क्या है? वो क्या छुपा रही है? अगर वो कोई मास्टर स्ट्रोक खेलने वाली है, तो ठीक है, वरना मायावती जी ने जो स्पेस यूपी की राजनीती में उसका फायदा कहीं न कहीं प्रियंका गांधी उठा सकती है। बाकी बाहर बाहर से तो यही लगता है कि ऐसा ही चलता रहा तो बसपा से एक दिन सब निकाल दिया जाएंगे आखिर में बचेंगी तो सिर्फ माया वती। तो आज के लिए फिलाल इतना ही कलेक फिर नए मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी और उस पर खूब बात होगी। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बनी रहेगा निउस वर्ल्ड इंडिया के साथ। धन्यवाद।